हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे संधि के बारे में। बच्चों, जब शब्दों में दो वर्णों के पास-पास होने से दोनों में मेल हो जाता है, तब बोलते समय उन्हें अलग-अलग नहीं बोला जाता, बल्कि उनका उच्चारण भी एक हो जाता है। यही मेल संधि कहलाता है। जैसे हमारे सामने चित्र दिए गए हैं। पहला चित्र है शिवालय, शिव जमा आल्य, इससे क्या बना? शिवालय। शिव, पहला उच्चारण किसका आ रहा? अ का, और आल्य में आ, यानी अ और आ के मेल से आ बन गया। दूसरे चित्र में सूर्यास्त, सूर्य जमा अस्त, सूर्य, अंत में किसका उच्चारण हो रहा? अ का, और अगले का शब्द का प्रथम वर्ण अ है, तो अ और अ के मेल से बना आ, सूर्यास्त। तीसरा शब्द पुस्तकालय, पुस्तक जमा आल्य, इसमें भी अ और आ का मेल होने से आ बन गया, यानी कि दीर्घ स्वर में आ जाता है आपका वर्ण। तो बच्चों, इन उदाहरणों में प्रथम शब्द के अंतिम तथा द्वितीय शब्द के पहले वर्ण में संधि हुई है, अर्थात पहला शब्द का अंतिम वर्ण लेना है और दूसरे शब्द का प्रथम वर्ण लेना है, और दोनों को मेल से संधि हो जाती है। आइए एक बार संधि की परिभाषा जान लें। दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार, विकार यानी परिवर्तन को संधि कहते हैं। संधि विच्छेद क्या है, इसके बारे में जानते हैं पहले। संधि युक्त शब्दों को अलग करने की विधि को संधि विच्छेद कहते हैं, अर्थात शब्दों को अलग करना, विच्छेद करना संधि विच्छेद कहलाता है। जैसे शिव जमा आल्य, ये क्या है? विच्छेद है, और उसको जोड़ दिया शिवालय तो संधि हो गई। आइए संधि के भेद जानें। बच्चों, संधि के निम्नलिखित तीन भेद होते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे स्वर संधि क्या है। दो स्वरों के आपस में मेल होने से जो विकार होता है उसे स्वर संधि कहते हैं। स्वर संधि पांच प्रकार की होती है। स्वर संधि के नियम जान लेते हैं। पहला है दीर्घ संधि। यदि ह्रस्व अथवा दीर्घ अ इ उ के बाद समान स्वर अ इ उ आए तो दोनों मिलकर दीर्घ यानी कि आ ई उ हो जाते हैं। जैसे कि अ जमा अ, इससे क्या मिलकर बनेगा? आ। और संधि विच्छेद क्या है? वेद जमा अंत, वेदांत। अ आए और उसके बाद आ आए तो भी आ ही बनेगा। जैसे पुस्तक जमा आलय, पुस्तकालय। पहले आ आए और दूसरे में अ आए तब भी आ बनेगा। जैसे रेखा जमा अंकित, रेखांकित। पहले आ आए और दूसरा अ आए तो भी आ। परीक्षा जमा अर्थी, परीक्षार्थी।
पहले ई आए और फिर ई आए, यानी कि दोनों तरफ़ छोटी ई आए, तब भी बड़ी ई आएगी, यानी कि दीर्घ स्वर में बदलेगा। रवि जमा इंद्र, रविंद्र, पहले बड़ी ई आए और दोबारा भी बड़ी ई आए तो भी बड़ी ई आएगा। गिरी जमा ईश, गिरीश। उ जमा उ ऊ बनेगा। सु जमा उक्ति, सुक्ति। ऊ जमा उ ऊ बनेगा। वधु जमा उत्सव, वधुत्सव। दूसरा है गुण संधि। यदि अ, आ के बाद इ, ई, उ ऊ तथा री आए तो उसके स्थान पर क्रमशः ए, ओ तथा अर हो जाता है। जैसे अ के बाद ई आए तो ए बन जाएगा, जैसे वीर जमा इंद्र, वीरेंद्र, ए की मात्रा आ जाएगी। अ के बाद बड़ी ई आए तो भी ए बनेगा, नर जमा ईश, नरेश। आ के बाद छोटी ई आए तो भी ए बनेगा, राजा जमा इंद्र, राजेंद्र। आ के बाद अगर बड़ी ई आए तो भी ए बनेगा, महाजमा ईश्वर, महेश्वर। अ के बाद अगर उ आए तो ओ बन जाएगा, हित जमा उपदेश, हितोपदेश। आ के बाद अगर उ आए तो ओ बनेगा, जैसे महाजमा उत्सव, महोत्सव, यानी कि संधि करते हुए ओ की मात्रा लग जाएगी। अ के साथ अगर बड़ा उ आए तो ओ बनेगा, जैसे जल जमा ऊर्जा, जलोर्जा। देखो ल में ओ की मात्रा आ गई, ल में ओ की मात्रा आ गई। आ के साथ अगर बड़ा उ आए तो भी ओ बनेगा, जैसे दया जमा उर्मी, दयोर्मी। अब हम जानेंगे वृद्धि संधि के बारे में। जब स्वर अ अथवा आ के बाद ए अथवा ऐ आते हैं तो दोनों के स्थान पर ऐ हो जाता है, तथा जब ओ या औ आता है तो औ हो जाता है, यानी कि दीर्घ स्वर में बदलते हैं। जैसे अ के बाद अगर ए आया तो ऐ होगा, जैसे लोक जमा एषणा, लोकेषणा। अ के बाद बड़ा ए आए तो ऐ हो जाता है। मत जमा ऐक्य, मतैक्य। आ के बाद ए आए तो ऐ होगा। तथा जमा एव, तथैव। आ के बाद ऐ आए तो ऐ होगा। महाजमा ऐश्वर्य, महेश्वर। अ के बाद अगर ओ आए तो औ होगा। दंत जमा ओष्ठ, दंतोष्ठ। आ के बाद ओ आए तो औ होगा। महाजमा ओज, महोज। अब हम जानेंगे यण संधि के बारे में। ह्रस्व अथवा दीर्घ इ उ री के बाद असमान स्वर आए तो इ ई के स्थान पर य, उ ऊ के स्थान पर व तथा री के स्थान पर र हो जाता है। जैसे ई जमा उ य, अति जमा अधिक अत्यधिक। ई जमा अ य बन गया, अति जमा अंत अत्यंत। ई जमा अ भी य बनेगा, जैसे देवी जमा अर्पण देवीर्पण। ई जमा आ या बनेगा, सुखी जमा आगमन संख्यागमन।
उ जमा अ व बन जाएगा। सु जमा अच स्वच्छ। उ जमा अ व बनेगा, जैसे अनु जमा अय अन्वय। उ के साथ अगर आए तो वा बनेगा। सु जमा आगत स्वागत। री के साथ आए तो रा बनेगा। मात्र जमा आदेश मात्रेश देश। री के साथ अगर ई आए तो री, पितृ जमा इच्छा पितृच्छा। अब है अयादि संधि, आगे इसके बारे में जानेंगे हम। जब ए आए ओ औ के आगे कोई भी स्वर आए तब इसके स्थान पर क्रमशः आए आए आओ तथा आओ हो जाता है। जैसे ए के साथ अ आए तो आए, चे जमा अन चयन, ए के साथ अ आए तो आए, ने जमा अन नयन, अय के साथ अ आए तो आए, गे जमा अक गायक, आए के साथ अ आए तो आए, गए जमा अन गायन, ओ के साथ अगर अ आए तो औ, प जमा अन पवन, औ के साथ अगर अ आए तो आओ, पौ जमा अक पावक। अब दूसरी संधि है व्यंजन संधि। व्यंजन के आगे व्यंजन अथवा कोई स्वर के आ जाने पर जो विकार होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे सत्य जमा जन सज्जन, तत् जमा लीन तनलीन। आइए व्यंजन संधि के भी नियम जान लेते हैं हम। पहला नियम है इसका, यदि वर्ण के प्रथम अक्षर क च ट त प के आगे वर्ण का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण हो अथवा य र ल व में से कोई वर्ण हो या कोई स्वर आ जाए तो उस प्रथम अक्षर के स्थान पर उसी वर्ग का तीसरा अक्षर हो जाता है। ध्यान रखिएगा, उसी वर्ग का तीसरा अक्षर में बदल जाता है ये। जैसे क के साथ अगर अ आए तो तीसरा वर्ण कौन सा है क के वर्ग का? ग, तो वो ग में बदल जाएगा। जैसे दिक जमा अंबर दिगंबर, त के साथ य आए तो द्य हो जाएगा। उत जमा योग उद्योग, ट के साथ आ आए तो डा हो जाएगा। षट जमा आनंद षडानन, क के साथ अगर ग आए तो ग स्वर रहित होगा। दिक जमा गच दिग्गज, त के साथ अगर ई आए तो दी होगा। जगत जमा ईश जगदीश। और दूसरा नियम है इसका, यदि वर्ग के पहले वर्ण क च ट त प के बाद न या म आए तो वर्ण का प्रथम वर्ण अपने वर्ग के पांचवें वर्ण में बदल जाता है। जैसे त के साथ अगर न आया तो न हो जाएगा। जैसे उत जमा नत्ती उन्नति, त किसमें बदल गया? न में बदल गया। क के साथ म आया तो ड हो जाता, वाक जमा मैं वाड में। ट के साथ म आया तो अण पांचवें वर्ण में। षट जमा मास षडमास, तत् के साथ म आया तो न, तत् जमा मय तन्मय। और तीसरा है इसका।
यदि त के बाद श हो तो त के स्थान पर च और श के स्थान पर छ हो जाता है। जैसे त जमा श, आधा च और छ तो उत्त जमा श्रृंखल, उच्छृंखल। त जमा श, आधा च और छ में बदलेगा। उत्त जमा शिष्ट, उच्छिष्ट। अगला अंग है इसका चौथा। त के बाद ज हो तो त के स्थान पर ज हो जाता है। ठीक है? त के बाद अगर ज आए तो आधा ज और पूजा ज में बदलता है। जैसे सत जमा जन, सज्जन। त के बाद अगर ज आया तो जगत जमा जननी, जग जननी। अगला भेद है इसका, त के बाद ड हो तो त के स्थान पर ड हो जाता है। त जमा ड ड, उत जमा डयन, उड़यन। त के बाद ड आए तो ड, उत जमा डियते, उड़ियते। अगला भेद है इसका छठा, यदि त के बाद ह हो तो त का द और ह का ध हो जाता है। जैसे त जमा ह, तद, उत जमा हार, उद्धार, त जमा ह, दध, यानी कि पत जमा हरित, पद धरित। अगला है इसका सातवां, यदि स्वर के बाद छ वर्ण हो तो चच हो जाता है। जैसे अ जमा छ, आधा च और छ में बदलेगा। जैसे स्व जमा छ, स्वच्छ। आ के बाद छ आए तो आ जमा छादन, आच्छादन। और अगला आठवां है, यदि म के बाद स्पर्श व्यंजन क से म का कोई भी वर्ण आए तो म का अनुस्वार अथवा बाद वाले वर्ण का पंचम वर्ण हो जाता है। जैसे म में तो मिलेगा तो म, सम जमा तोष, संतोष। म में प मिला तो भी म, सम जमा पूर्ण, संपूर्ण। म में क मिला तो भी म, अहम जमा कार, अहंकार। और तीसरी संधि है विसर्ग संधि। विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन आने पर जो विकार होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। इस संधि के कुछ नियम हैं जो इस प्रकार हैं, आइए इन्हें भी जान लेते हैं। विसर्ग संधि के नियम हैं, तो पहला नियम है इसका, यदि विसर्ग के बाद किसी वर्ग का तृतीय, चतुर्थ, पंचम वर्ण अथवा य, र, ल, व हो तो विसर्ग के स्थान पर ओ हो जाता है। जैसे मनः जमा रथ, मनोरथ, मनः जमा बल, मनोबल, यशः जमा गान, यशोगान, मनः जमा हर, मनोहर। अगला नियम है, यदि ई के बाद विसर्ग हो और उसके बाद र हो तो ई का ई हो जाता है। जैसे निह जमा रोग, निरोग, निह जमा रज, नीरज। अगला नियम, विसर्ग के बाद यदि श, च, छ हो तो विसर्ग के स्थान पर श हो जाता है। जैसे निह जमा छल, निश्चल, निह जमा चय, निश्चय, दुह जमा शासन, दुशासन, प्राय जमा चित, प्रायश्चित। और अगला नियम, चौथा नियम है इसका, विसर्ग के बाद ट या ठ हो तो विसर्ग के स्थान पर श हो जाता है। जैसे धनु जमा टंकार, धनुष टंकार, निह जमा ठुर, निष्ठुर। और अगला नियम पांचवा, विसर्ग के बाद त स हो तो विसर्ग के स्थान पर स हो जाता है। जैसे मनः जमा ताप, मनस्ताप, दुह जमा साहस, दुस्साहस। और छठा नियम है इसका, यदि विसर्ग से पहले अ हो और विसर्ग का मेल क या प से हो तो विसर्ग में परिवर्तन नहीं होता है। जैसे प्रातः जमा काल, प्रातः काल, अध जमा पतन, अध पतन। आइए इस पाठ से संबंधित ध्यान देने योग्य बातें हैं, वो भी समझ लेते हैं। दो वर्णों के मेल से जो परिवर्तन होता है उसे संधि कहते हैं। संधि युक्त शब्दों को अलग करने की विधि संधि विच्छेद कहलाती है। संधि के तीन भेद हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि व विसर्ग संधि। दो स्वरों के मेल से होने वाले परिवर्तन को स्वर संधि कहते हैं। स्वर संधि के पांच भेद हैं, दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण और अयादि संधि। व्यंजन का व्यंजन अथवा किसी स्वर से संयोग होने पर जो परिवर्तन उत्पन्न होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। विसर्ग के साथ स्वर या व्यंजन के मिलने से जो विकार उत्पन्न होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों आपको संधि अच्छे से समझ आई होगी, इसके भेद भी आपने जान लिए हैं। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।